एक बिटकॉइन तीन महीने के अंदर हो जाएगा एक मिलियन डॉलर का। जी हाँ, एक मिलियन डॉलर का मतलब ये हुआ कि करीबन सवा आठ करोड़ का। बहुत सारे मेरे जो व्यूवर्स हैं वो देख रहे होंगे और सोच रहे होंगे कि गुप्ता जी क्या आप दिन में स्वप्न देखने लगते हैं, या गुप्ता जी पागल हो गए हैं, या गुप्ता जी का दिमाग जो है वो घूम गया है, फिर गया है। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये बिल्कुल सच्चाई कही गई है, जिस व्यक्ति ने कही है और जिस व्यक्ति ने दावा लगाया है, शर्त लगाई है, वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों मेरा नाम है आर के गुप्ता और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Earn with RK. तो आज हम इस बात पर खुलासा करेंगे कि एक बिटकॉइन जो है वो आने वाले तीन महीने में, मतलब सत्रह जून तक बिटकॉइन हो जाएगा सवा आठ करोड़ रुपए का। और अगर नहीं हुआ तो आपको वन मिलियन डॉलर भी मिलेंगे अगर नहीं होता है तो। ये शर्त लगाई गई है और ये शर्त लगाई है एक जाने माने व्यक्ति ने जिनका नाम है बालाजी श्रीनिवासन। और मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि बालाजी श्रीनिवासन कौन है, उनके बारे में आपको जानना जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये नहीं जानते होंगे कि बालाजी श्रीनिवासन जी क्या है। और अगर आपको ये नहीं पता कि बालाजी क्या है तो हो सकता है आप सोचेंगे कि कोई ऐसे ही चलता फिरता आदमी होगा जो सड़क पर जा रहा है और कुछ भी बोल देता है, कुछ भी बक देता है। तो मैं आपको थोड़ा सा स्क्रीन पर लेके चलता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं कि बालाजी श्रीनिवासन जी क्या है। दोस्तों यहां मैंने विकिपीडिया खोल दी है बालाजी श्रीनिवासन की और आप देख सकते हैं, इसको पूरा पढ़ सकते हैं। ये आपको रेफरेंस के लिए मैं दे रहा हूं, आप जाके इनके बारे में पढ़िए। और मैं आपको थोड़ा सा संक्षेप में बता देता हूं कि बालाजी श्रीनिवासन जो हैं वो फॉर्मर सीटीओ रह चुके हैं कॉइन बेस के। और कॉइन बेस आपको पता है अमेरिका की सबसे बड़ी जो है एक तरीके से क्रिप्टो करेंसी की एक्सचेंज है, काफी पुरानी है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं, और ये बहुत सारी और चीजें कर रहे हैं, और अगर मैं इनकी टोटल वर्थ की बात करता हूं तो इनकी टोटल वर्थ जो इस समय है वो करीबन 150 मिलियन डॉलर की इनकी अपनी वर्थ है। और ये बहुत सारी अपनी कंपनियां चला रहे हैं। और इनकी एजुकेशन की मैं बात करूं तो इन्होंने जो एजुकेशन ली है वो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में ली है। ये एक तरीके से केमिकल इंजीनियर हैं, लेकिन उन्होंने कंप्यूटर साइंस में और फाइनेंस वगैरह में काफ़ी कुछ स्टडी की है, जिससे इनको एक प्रोमिनेंट आदमी माना जाता है। तो बहुत सारे लोग इनको आप देख सकते हैं ट्विटर पर फॉलो करते हैं। और जो इन्होंने एक तरीके से वक्तव्य दिया और जो शर्त लगाई ट्विटर पर इन्होंने पोस्ट की, उससे तहलका मच गया पूरे क्रिप्टो स्पेस में। और काफ़ी लोग इनको जो है वो क्रिटिसाइज भी करने लगे और कुछ लोग इसको इनकी तारीफ भी करने लगे। वो मैं आपको न्यूज़ दिखा देता हूँ कि वो न्यूज़ क्या है। आप यहाँ देख सकते हैं कि उन्होंने दावा किया कि एक बिटकॉइन जो है वो एक मिलियन डॉलर का हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं इसके पीछे कारण भी आपको बताऊंगा जो इन्होंने कारण दिए, और वो बहुत ताकतवर कारण है जो ये बता रहे हैं। और उन कारणों में सबसे बड़ा जो कारण है वो है हाइपर इन्फ्लेशन। हाइपर इन्फ्लेशन का मतलब यह है कि मुद्रास्फीति इतनी तेजी से बढ़ जाना कि जो आपकी करेंसी है उसका जो कीमत है वो बहुत तेजी से गिर जाए। तो मैं आपको आसान शब्दों में आपको समझा दूं कि क्या है कि अगर सपोज करो आप कोई भी चीज आप लेने जा रहे हैं, सपोज कीजिए कि आपने आलू ही आपको खरीदना है और आलू तीस रुपए किलो मिल रहा है, लेकिन रुपए की कीमत इतनी गिर गई कि वो तीस रुपए में नहीं मिल रहा, अब वो मिल रहा है आपको तीन हजार रुपए में। तो वो तीस रुपए इज इक्वल टू तीन हजार रुपए, मतलब वैल्यू जो थी वो तीस रुपए की तीन हजार रुपए हो गई। इसका रीजन क्या होता है कि जब कोई भी इस तरीके की घटनाएं होती हैं, आपने देखा होगा अमेरिका की जिस तरीके की फाइनेंशियल पोजीशन चल रही है, वहां की बैंकों की जिस तरीके की फाइनेंशियल पोजीशन चल रही है, और लगातार जिस तरीके से बैंक जो हैं वो कॉलेप्स होती चली जा रही हैं। अभी तक चार पांच बैंकें आप देख रहे हैं कॉलेप्स हो चुकी हैं, बहुत जानी मानी बैंकें कॉलेप्स हो चुकी हैं, चाहे वो सिल्वर गेट हो, चाहे वो सिलिकॉन वैली हो, बहुत सारी बैंकों के पीछे नाम आ रहे हैं। और श्रीनिवासन ने यह दावा किया है कि 180 बैंक और भी लाइन में लगी हुई हैं जो आने वाले टाइम में कॉलेप्स हो सकती हैं बहुत ही जल्दी, और इसमें टाइम नहीं लगेगा। तो दोस्तों, अगर ये पोजीशन अगर बनती है तो इसको संभालने के लिए जैसा कि कहा जा रहा है, अमेरिका की जो रिजर्व बैंक है, जो फेड रिजर्व है, वो लगातार प्रिंट कर रहा है यूएस डॉलर्स को, और यूएस डॉलर्स आपको जब पता है कि जब ज़्यादा प्रिंट किए जाते हैं तो उनकी कीमत जो है वो डाउन हो जाती है। सीधा सीधा आपको एग्जांपल दे देता हूं वेनेजुएला का। वेनेजुएला में भी यही पोजीशन हुई थी, बहुत सारी उन्होंने करेंसी फिएट जो है वो प्रिंट की अपनी इकोनॉमी को बचाने के लिए, अपने जो खर्चे हैं उनको संभालने के लिए, और वहां पोजीशन ये हो गई कि मुद्रा स्फीति जो है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि कीमतें आसमान में पहुंच गई। तो ये सारी चीज़ें जो है वो उन देशों के साथ होता है जो बिना सोचे समझे इस तरीके की फिएट जो है वो करेंसी छापते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, बिटकॉइन के साथ आप देख सकते हैं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बिटकॉइन जो है वो लिमिटेड करेंसी है, केवल 21 मिलियन जो है वो बिटकॉइन जो है वो माइन हो सकते हैं, इससे बढ़कर ना इससे घटकर कुछ भी हो सकता है। इसी तरीके से और बहुत सी करेंसियां भी हैं, क्रिप्टो करेंसियां भी हैं जो इस बेस पर चलती हैं, जिनके फिक्स्ड अमाउंट हैं और उससे ज़्यादा जो है वो प्रिंट नहीं की जा सकती, बनाई नहीं जा सकती। तो ये जो है एक सिक्योर है। दूसरा, बालाजी श्रीनिवासन ने एक और दावा किया है कि आने वाले टाइम में बिटकॉइन जो है वो फ्लिप कर देगा गोल्ड के लिए, क्योंकि आप अब तक देख सकते हैं कि जो एक तरीके से एक रिजर्व करेंसी है उसको गोल्ड माना जाता है और गोल्ड के हिसाब से ही आप जो है वो फिएट जो है वो प्रिंट करते हैं। तो आने वाले टाइम में जितनी भी सेंट्रल बैंक के बैंक हैं और देशों की, वो क्या करेंगी कि बिटकॉइन को एक रिजर्व करेंसी की तरह, गोल्ड की तरह इसको यूज करेंगी और उसको अपने पास रखेंगी, खरीदेंगी। और उन्होंने ये भी दावा किया कि आने वाले टाइम में आप बहुत जल्दी देख सकते हैं कि नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो आने वाले टाइम में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बोलेंगे कि भैया जल्दी से जाओ, गवर्नर को बोलेंगे कि जल्दी से आप बिटकॉइन को परचेज कीजिएगा जितनी जल्दी हो सकता है और जितना ज्यादा हो सकता है उसको अपने पास संभाल के रखिएगा एक रिजर्व करेंसी के नाते। तो दोस्तों मैं आपको क्लियर कर दूं कि जिस तरीके का सिनेरियो नजर आ रहा है वो दिन भी दूर नहीं है कि बिटकॉइन जो है वो एक तरीके से रिजर्व करेंसी बन जाएगा, गोल्ड को फ्लिप कर देगा। गोल्ड तो फिर भी आप देख सकते हैं माइन करते हैं तो और भी बढ़ सकता है, और ज़्यादा आप माइन करते हैं ज़्यादा निकल सकता है, लेकिन बिटकॉइन जो है वो बिल्कुल 100% फिक्स करेंसी है, 21 मिलियन डॉलर से ना आगे बढ़ सकती है ना कम हो सकती है। तो दोस्तों कम तो हो सकती है क्योंकि अगर गुम हो गए बिटकॉइन या आपके हैक हो गए या बहुत सारों के मान लो प्राइवेट की जो है वो खो जाती है तो कम हो जाते हैं, मतलब नहीं है वो खत्म हो गए, लेकिन 21 मिलियन से ज्यादा नहीं हो सकते। तो इस कंडीशन पे ये जो है वो बिटकॉइन एक तरीके से जो है वो रिजर्व करेंसी है। अब मैं बात करता हूं कि उन्होंने जो बैट लगाई वो क्या थी। उन्होंने बैट ये लगाई थी कि भैया अगर कोई भी बंदा इस चीज के लिए तैयार है कि वो ये मानता है कि बिटकॉइन 3 महीने के अंदर 1 मिलियन डॉलर का नहीं होगा तो मैं तैयार हूं उसको 1 मिलियन डॉलर देने का। और उन्होंने कहा था कि मैं अपने जो यूएसडी हैं, डॉलर जो हैं, वो यूएसडीटी में कन्वर्ट कर रहा हूं और कन्वर्ट करके एक तरीके से एक एस्क्रो अकाउंट खोल लेंगे जिसमें हम उसको वहां डाल देंगे अपने यूएसडीटी को, आप अपने बीटीसी को डाल दीजिएगा। 3 महीने के बाद अगर बिटकॉइन जो है वो नहीं होता है 1 मिलियन डॉलर का तो वो आपको मेरे जो 1 मिलियन डॉलर हैं यूएसडीटी हैं वो आपको मिल जाएंगे और आपका अपना जो बिटकॉइन है वो भी वापस मिल जाएगा। लेकिन अगर 1 मिलियन डॉलर हो गया 1 बिटकॉइन तो वो 1 मिलियन डॉलर जो है वो मैंने जो डाले हैं एस टू अकाउंट में वो मेरे हो जाएंगे और जो एक, एक बिटकॉइन जो आपने डाला है वो भी मेरा हो जाएगा। आपको पता ही है कि एस्क्रो अकाउंट जो है वो बहुत सारी एक्सचेंज में आप खोल सकते हैं और इसी तरीके से पी टू पी जो जिस तरीके से ट्रेडिंग होती है वो इसी तरीके से होती है। तो इसमें जब ये बातें ट्विटर पर चल रही थी तो इसमें सीजे जो बाइनेंस हैं वो भी कूद गए थे और उन्होंने कहा था कि भैया मैं इस चीज़ की गारंटी लेता हूं और मैं अपनी एक्सचेंज की तरफ से आपको ये सुविधा देने के लिए तैयार हूं कि अगर कोई इस बैट पर तैयार होता है आने के लिए तो मैं पूरी तरीके से बाइनेंस इस तरीके के लिए सर्व करने के लिए तैयार है। तो इस तरीके से बहुत सारे लोग इस पे जुड़े हुए थे और लग, शर्त लगाने की कोशिश कर रहे थे। तो मैं आपको ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद केवल यही है कि दोस्तों बिटकॉइन के पीछे जो अभी रीजन चल रहे हैं और जिस तरीके का एक तरीके से सिनेरियो चल रहा है, तो ये बहुत बड़ी ताज्जुब की बात नहीं है कि एक बिटकॉइन जो है वो वन मिलियन डॉलर का ना हो जाए, लेकिन हो सकता है कि वन मिलियन डॉलर ना हो, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊं कि अभी जिस तरीके से बिटकॉइन की कीमत जो है आप देख सकते हैं पिछले 10-15 दिनों में जिस तरीके से बढ़ी है, 2019 में इतनी तेजी से नहीं बढ़ी थी, उतनी तेजी से बिटकॉइन की कीमतें जो हैं 2023 में इस समय बढ़ रही हैं। अभी अट्ठाईस हजार डॉलर पर चल रहा है और मैं आपको बताऊं कि अगर इस तरीके की पोजीशन रही तो एक साल के अंदर ये जो है अपना ऑल टाइम हाई तो क्रॉस करेगा ही कर, करेगा, हो सकता है कि एक लाख डॉलर भी हो जाए। तो दोस्तों इसमें कोई वो बात नहीं है। और आप क्या सोचते हैं इस बारे में और आपको क्या लगता है कि बालाजी के बारे में कि उन्होंने जो शर्त लगाई हुई है, क्या बालाजी जीतेंगे या नहीं जीतेंगे या बालाजी हार जाएंगे, इसके बारे में आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आपके जो कमेंट हैं हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जिससे हमें भी सीखने को बहुत मिलता है। आप लोग भी जैसा हमें कमेंट करते हैं कि आप भी सीखते रहते हैं। दोस्तों दूसरा, अगर आपने हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी का भी बटन दबा लीजिएगा, जिससे आपको हमारी नोटिफिकेशन जो है वो टाइम से मिलती रहे। दोस्तों अगर आपने हमें सोशल मीडिया पर फॉलो नहीं किया है तो आप हमें ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। इन सब की लिंक हमने नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो जाइए आप हमें फॉलो कर लीजिएगा। तो दोस्तों काफ़ी कुछ अपडेट हुई और अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।